ओके नाव हेलो एंड वेलकम टू आल इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे करेंट रिलेटेट कौशन कौन-कौन से आये हैं IES प्रिलिम्स 2020 में जो की 4 अक्टूबर 2020 को हुआ है ठीक है तो करेंट के कौन-कौन से कौशन है सबसे पहले एक-एक करके जो कार्बन नेनोट्यूब थर्ड ठीक है तो आप इसे पॉस करके पढ़ सकते हैं कौशन नमबर फिप्थ नीमो कोकल कॉन्जूगेट वैक्सिन भारत में है और ये बहुत ज़्यादा जो है न्यूज में रही थी जब कोरोना वाइरस चल रहा था तो फिप्थ कौशन भी यहाँ पर जो है करेंट से ठीक है निमो कोकल वैक्सिन ओके नौ फिप्थ कौशन भी क्या है करेंट फिर से है ओके उसके बाद सेवंटेंथ कौशन देखिए सवंटेंथ कौशन में प्रो नुक्लियर ट्रांसफर अब यह एक वैसे तो साइंस एंड टेक्नोलोजी की अप्लिकेशन बेज़ड है पर यह करेंट में बहुत जाथा था यह सेवंटेंथ कौशन इसलिए हम इंक्लूट करेंगे किसमें करेंट फिर में ठीक है जो 2021 के प्रिप्रेशन कर रहे हैं वो इसे जो है अटेंप्ट नहीं भी कर सकते हैं कर भी सकते हैं ऐसा कुछ नहीं है ठीक है 19th कौश्यन विजिवल ल से जो हैं component होते हैं वो जैसे 90-90 था ठीक है जो इस्टेटिक पोर्शन है यानि की ओके नौ उसके बाद नेक्स्ट कोशन है कोशन नमबर 31 कोशन नमबर 31 जो आप इसे include कर सकते हो ठीक है उसके बाद देखे यह वाला है आधार यह आधार से रिलेटेट कोशन है जो कि बहुत आप चर्चाओं में था तो 31 जो है आप इसे include कर सकते हो current affair में MP-LED scheme को हाली में suspend किया गया था तो यह scheme भी current में बहुत जादा चल रही थी तो यह current affair का question हो जाए उसके बाद next question है question number 40 ठीक है question number 40 है यह वाला question current से आलमाटा declaration क्या है convention क्या है ठीक है तलो now dialogue क्या है under two correlation क्या है तो मैं the following में यह पूछे जाते हैं तो question number 40 भी जो है हमारा current affair का हो जाएगा फिर है question number 55 ठीक है कौन सा question number 55 with reference to Indian desert national park अब यह national park बहुत ज़्यदा नियूज में रहा और यह current वाला question आप इसे include कर सकते हो इसके basis पर चार option दिये गए हैं जैसे आज के हमने हिंद्व एनलेसिस में western घाट पड़ा था कि मैंने question पूछा था आपसे western घाट जो है कितने राज्यों में फैला है वैसे Indian desert national park कितने राज्यों में फैला है ऐसा question जो है current का भी है और factual static portion है बट current में mention था इसलिए पूछा गया है ओके 55th question 57th question भी यह 57th तो history के basis पर है इसको हम include नहीं करेंगे उसके बाद है 56th और 58th question देखे 56th question वैसे तो geography में भी आप include कर सकते हो बट इंडिया चाइना के बीच में stand-off चल रहा था तो seaaching glacier की location बहुत ज़दा news में रही होगी तो वो कहां पर है ठीक है अब वो specific पूछते है वैली के बारे में नुर्बा वैली जैसे आज अटल टेनल है तो उस पर भी बहुत ज़दा वैली पासिस की basis पर question आ सकता था ओके 56th question भी क्या होगा करेंट से होगा 58 question यह भी करेंट से है Central Ground Water Authority के बारे में देखिए अब आपको दहिंद अनलेसिस में पढ़ने में थोड़ा सा रिलेव तो हुआ होगा क्योंकि हम जितनी भी ऑथरेटियां वो कर लेते हैं क्योंकि उसके बारे में हमेशा question पूछा जाता है जैसे वह फॉर्म्ड अंडर इंवार्मेंटल प्रोटेक्शन एक्ट इंडिया है तो इस तरह से 58th question भी करेंट से है बट वो बॉड़ी करेंट में आई थी इसलिए हम ये इसे करेंट में इंक्लूट कर रहे है ठीक है ओके उसके बाद नेक्स्ट कॉशन 60 अमंग दा फॉलाइंग टाइगर रिजर्वे विच वन अब दाफ है दा लाज़स्ट एरिया अंडर क्रेटिकल टाइगर हैबिटाट ये भी न्यूज में आया बाद हम जाएंगे कोशन नमबर 74 में कोशन नमबर 74 देखने को मिलता ये इंटरनेशनल रिलेशन वाला है और प्रजेंटली क्या हुआ वही चीज़े हैं पिछले 10 सालों में इंडिया और सिलंका के बीच में ट्रेट बड़ा है या घटा है तो आपको कभी ऐसे कॉशन आत कॉशन भी किसान क्रेडिट काड़ से रिलेटेड है तो ये भी आप इंक्लूट कर सकते हो किसमें करेंट अफियर में ओके उसके बाद हम जाएंगे सीधे 95 कॉशन और 93 और 95 और 97 में देखो 93 वाला कॉशन कौन सा है देखिए देखिए बीच आप फॉलेंग प्रोटेक्टे करेंट में भी बट मैं इसे कहूंगा करेंट में ठीक है दूसरा प्रोटेक्टेर एरिया स्कावेरी जो नैशनल पार्क है वो भी हमें देखने को मिलना था ठीक है हाली में एक दो दिन पहले हमने किया था ओके उसके बाद नेक्स्ट है 97 लिच और फॉलाइंग अर्ड मॉस करीबन करीबन 20 से 22 कोशन करेंट अफेर के पूछे गए हैं इस पूरे न्यूज में तो वीडियो अच्छी लगिए वीडियो को लाइक कीजे और शेयर कीजे चैनल को सब्सक्राइब कीजे